मेरो आत्मियता आज मानव साध्य उपसुत्र चार मां चार्चा करचु तेस्रों सुत्र मां मैं ले मन को मदेस्तता माथी चर्चा करें आज चार मां अकस्मीत ता अचानक घटने घटना इस माथी योग गेता बनावने चांवाचा हमी ले थाहाचा इस जगत रही पकित्ती मां घटने हर घटना परिबर्तन सेल चार्चा नास्वान चार्चा तो यो जगत एक तर्फबाड़ा हेरने हो भने नेमीत छा सभी पहिलाने तई भायको जस्तो छा रफिर और कुद तर्फबाड़ा हेरने हो भने हर घटना अचानक कर चार्चा आकास्मिक जस्तो छो यो दन्दात्मक मां दार्चनी खरो बिचारक खरो फस्त छन्ट जो फसेर जसले आपनो मत जहेर गर छो फिर तेस जहेर मत मा अरु मानिस सारा मानिस औरो फस्त छो जसरी राजमिती पनी यही मत आप भाजिये र फसेर आपनो विचार द्वारा मानिस लाई दास बनाऊ छन् अत्वा आज हमें इसमा फसने छाइनों इसलाइज जनने छाइए जगत दुन्दात मत एक शरीर छा इस्त्री को और कुछ शरीर छा पुरूश को फिर एक शरीर को काम यहटई हो मात्र भिवारी कारे भिवाजन मात्री हो यहां मध्धिस्तता मध्धिमारग छो न्यूटोन छो पोटोन वर इलेक्टोन भित्र छो न्यूटोन विविभेख यह मध्धिस्तता छो फिर दुन्दात मत पनी छो इस मध्धे साधार मानिश जोब्वध गम में का सम्मा छाइना त्यों साधक उसको लागी आजगों चर्च महत्युपण हुझ एक तर्फ बाटा हेराउं जगत यो पहिलाने नियेत बस छा निये मन छा जस्तो बेग्यान ले अनुबंग्सी किता जान्द छा एस्ते जस्तो पूरा जगत पहिला द्वारा ने जुन आधीन काल देखी यो रहुंजेल समा उत्पती देखी नास इसको अंते नहुदा समा यो एक हिसाबले तैज इसको रूप रेखा तैज यो तर्शाधा भया अब इसलाइ जहले जान्दा इसलाइ भोग दे जान्दा इहां घटना नास्वान ता परिबर्तन सिल ता इसलाइ जहलनों को लागी मानिस भेहुसी मा अज्यांता मा उसलाइ यो असाई ही रहां जो अतो यहां इसली घट सब पूरा घटना जस्तो है मिले प्रकीर्टी मा थी हे रहां यहां भुक्कमप अंतिव एस प्रकीर्टी की बिपत्ति हरु जती छान्द इस अभई आकस्मिक जस्तो लागछा रामानिस एसमा पर्द अशा रामानिस दे आफनी मतले मान्दाच उसली जिबन को अज्यानता लाई समाय को छा बने उसली भाग्या लाई समझाने छा फेर इस्षूर लाई दोस दिने छा अनेग गरने छा उसली एउटा नाई एउटा नाई एउटा बहाना बनाउने छा तर बहाना जी बने पने यो आकसमिक ता अचानक उगरने घटना इसमा थी योग ता बनाउनी पने छा इसमा योग बनने पने छा आता एसमा योग्जी बनना को लाजी तिती सजीलो छाएना जो अज्यान माचन जो संसारिक्तामा भशी सकेगा छन जो भश दाछन उने हरुलाई तिती सजीलो छाएना उसले जिबन भर को संगरः गर्दाचा संगरशको संगरः संपति को संगरः गर्दाचा पूरा जिबन को संगरशको फल उसले संपति संपन्यता आदेमा जुन संग्रह गर्दाच रति संग्रह अचानक ना सुन्छ आग लागी या जुन्सुके प्रकितिक विवत्ति द्वाराद्य अचानक ना सुन्छ तो मानिस इसलाई कुन्द रुपी सुई काज्राश युद देखने बने जा इसलाई मानिसली सहाज रुप मा सुई कार्यो बने ता फेरी उसकुति संग्रह कि दुखादाई थीया नाव १। फेरी यहां बाटमानिस अपने जिवन लानी छोड़ ना सक्छा आर ना सक्छा है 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 कि अतव हमिले जिवन बेभार मा होस या जन्सुके जिवन को हर बावदिख या बिभारिक हर कारे मां एस अचानक ता संग खेलने अभ्यास करने पादा था यह एस मां खेलें बने आमी अचानक ता घटना लाई सुभाबिक गृप मां यह एस मां खेलें बने आमी इसमा रमावना सक्छानक ता अखल्समीक रूप मां घटना मां रमावना सक्छान पहिला ता इसको योग्यता भनेगो जुन्सुके घटना जुन्सुके विपत्ती सम्जाया मानी इसले ता इसलाइब विपत्ती बने रपरिभासित गरेगो छा परकिर्दीले ल्याउने बिपत्ती बनेरे मानी इसले मानी सक्छा ता उसले फेरी एसमा थी खेलना सक्छाने छाइल इसमा थी रमाउन सक्छा जब सम्मा उए इसमा थी रमाउन सक्छा उसले आकस्मेक ताले अचानक ताले नास गर्चा जब उरमाउन सक्छा तब नास करना सक्छा जब अचानक ता अकस्मीक घटने घटना मा उरमाउन सक्छा उलमाउन सक्छा जो सचेत छा उसियार उसको मन ले आउने घटना लाई पनी आभास करना सक्छा उसले जानना सक्छा तब तेस संग खेलना सक्छा जुतना सक्छा रमाउना सक्छा अब यो बिभारिक रूपको हो भने यही अनुसार को जिबन साइली यही अनुसार को ढंग बिभारिक तामा अपना उनुपरे हो जुन एक योगी को जिबन योग्य हुझा जसले कुने संग रहा गर दे जो लोभ मह मध मासरे इस तो मभशेको चा उसले यो अच्छानक तालाई जानना सब्देना मानना सब्देना इसलाई उसले विपत्ति ही ठांदा चा जुन आज़ेको संशाले ठानी रहेको तो यो विपत्ति हुई प्रकिति में आउने हर घटना संग खेलना सकने तो यो संपति हुई हर घटना जस्तो सुके विपत्ति हुई उसले जानने लिए रजावस यो संपति हुई एसले आभास करना सकूं एसमाति सचेद बनना सकूं रसचेद तापुर्वक खेलना सकूं एस सुभाविक तामा सबैकुरा उचित चा अनुचित चाई न इहां बिनास चाई न इहां सबैकुरा विकास चाई मानिशली बिपत्ति भने को परकीरति को घटना करम जस्तुख सुकह उस त्यू बिनास को रभीकास चाह्मा रशकर मेंड़त्य हिकास बनावन को लागि उसको बाव दिक उसको चेतन इस्थिति कुंद्रुप को रहन पर्दशा यो हमी सबय लाई था हाँ जो हमीले कस्तु धंग को जिबन सहीली अपनावन पर्दशा यू पनी अभाँ सोचन पर्दशा कि आजको पूरा संसार उल्टुछ कि उसले ठांचा बिपत्ती तयों उल्टुछ अब एसलाई सुल्टु बनावन पर्दशा एस माथी सोच विचार करों रही अकस्मिक तलाई ए अचानक तलाई अब चेतन रूपमा अभ्यास करों अब साधना अब साधक को लागी यू सुत्र कि जब हमेंने कुणिन मत मव्वदिक आ्रे गर मन या जिवनु या जिपनी आपन जेशुकेником कि केही गरी रहां चों केही जोली आफंच्क केही शोची रहां चों केही ठानी रहां चों केही मानी रहां चों जेशुगे गरी रहां चों त्यों सारी रीखोस या माना से खोस तर तेसलाई गर्दा गर्दे बीच में अचानक छोड़ दिने सोची रहे को चों तर तो सोच अचानक बीज में छोड़ दिने अत्यों भंगो भायो गायो तेस को जती नहीं ठोलो मुल्ले होस तेस विचार को जती नहीं ठोलो मुल्ले होस एस तो अभ्यास गरूं फिर तेसमा तिमें बाधियो को पनी छोओ येस को जाँछ हो यो तिमुले जिवन को सबे बंदा मुल्ले वान ठानी रहे को कुने कारे आधा सम्मगा है का छोओ अब तेसलाई बीज में चट्टे छोड़े देन तेसलाई भुली देन। तेसलाई दियेको सबई मुल्ले जती सब इत्यागी देन। अचानक। जस्ते आजको संसाले परकितिमा बिपत्ती आये भनजाने। तिम्रो पूरा जिबन भरीको सारीरिक संगर सले संगरहा गरेको संपति में आगो लागयो शक्यो एक छेण मां सक्यो। यह भुई चालो आयो तिम्रो घर तिम्रो महल ढ़ालियो सक्यो। इस था ही। तिम्रो जी गरी रहेगा चो बोधिक या विभारिक विचार महोस या विभार महोस इस अचा नक्ता लाई जोड़न। इसको अभ्यास करन। सान अभ्यास ने पर्याप्त हुनच। एवड़ा सान विचार गर्षो या तिम्रो मन देख। जुन्सुकी ठाउं मां गरी अलजी रहेको चा या तिस ठाउं को भारे मां उस मन को कारे मां तल्लें चा तक ति अचानक छोड़े देन। ति रोजक होज। ति महत्तु पुण होज। एशको मुल्ले न राखन। एशको मुल्ले राहयो भने फिर फासने चा मानेश। मुल्ले नहीं न दिन। कुने पनी कारे को, कुने पनी विचार को, कुने पनी मुल्ले न दिन। महत्तु न दिन। मिरा अचानक छोड़ना सकने बन। फेरी एशको आचा गलत अर्थ न लागोस। फेरी जिवन मुल्ले वान चाहे न। एशको गलत अर्थ न लागोस। यो कुन यो क्यता को लागी हो। कुन संधर्वको हो। त्यो बुझेरा मात्र येसमा थी। आपनो मत बनाऊन। जिवन को मुल्ले परिपोन चाह। मुल्ले वान चाह। इहीं मुल्ले वान जिवन लाई। सुभाविक चाहिन. ति मुल्ले हेँ जिवन माची रह्यकाँ। और अशली मुल्ले वान नको लागी। मुल्ले हेन चच्छ नि बनाऊ नको लागी। सहज्र बने बनीए कौ। यहां शमे कुरा बनेएकौ रही। आतो हो एस अचानक घटने घटना आकस्मिक आउने रोकावट को अभ्यासले मानिस योग्य बननेज जलनों को लागी योग्य बननेज यो ब्यभारिक तामा यो उधारन मा अभ्यास बवद्धिक धेरेच बवद्धिक गननों पनेज बिचार मा गननों पनेज यो ब्यभारमा यो गउंड हो फेरी मन लाई नियंद्रन मा लिना बद्धिलाई बसमा ल्याउना यो बिधी सायगूंच यो शुत्र सायगूंच यो अभ्यासले निपूना तामच मन को इन नियंताण